शत्रपती शिवाजी महराज टर्मिनस है पूरे विश्व की एक अध्भुत एतिहासिक धरोहर क्योंकि ये है दुनिया का एक मात्र रेलबे स्टेशन जिसे अपने अनोखे आर्किटेक्चर के कारण युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का गौरव प्राप्त है 16 अप्रेल 1853 को देश की पहली ट्रेन यहीं से अपनी यात्रा पर निकली थी इस स्टेशन से प्रति दिन लाखों यात्री अपने सफर पर निकलते हैं 1200 से जादा लोकल ट्रेनों और लंबी दूरी की लगभग 100 ट्रेनों का इस टर्मिनल से आगमन और प्रस्थान होता है मौजूदा क्षमता पर लगातार बढ़ते दबाव और भविश्य की जरूरतों को देखते हुए ये आवश्यक था कि पैसेंजर लोड विवस्थित हो रेल ट्राफिक सुगम हो और समय के अनुरूप बेहतर कनेक्टिविटी और आधुनिक सुविधाओं से ये स्टेशन लैस हो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजन के साथ लगातार आधुनिक होते रेलवे के तीवर सफर में जुड रहा है एक नया अध्या है इंफ्रास्टेक्टर के विकांस के लिए एप्रोच में बहुत बड़ा बड़लाव आया है रेल, मेट्रो और बसों की सुविधा एक दूसरे से जोड़ी जा रही है अब कनेक्टिविटी का एक संपोण सिस्टिम तयार किया जा रहा है यानि याता यात के अलग-अलग माध्यम एक दूसरे से भी कनेक्ट हो एक सुनिश्चित किया जा रहा है अठारा सो करोड रुपे से अधिक की लागत से छत्रपती शिवाजी महराज टर्मिनस को आधुनिक स्वरूप दिया जाएगा इस स्टेशन का हेरिटेज रेस्टोरेशन किया जाएगा यानि विरासत भी और विकास भी स्टेशन में मौजूदा साउथ हेरिटेज क्षेत्र को दीकंजेस्ट करने के लिए दो नए, एक लोकल और एक लॉंग डिस्टन्स के लिए यात्री सुविधा क्षेत्र बनेंगे जिससे यात्रियों और ट्रेनों दोनों की आवाजा ही हो सकेगी और बेहतर Multiple Entry Exit, पर्याप्त पार्किंग एरिया जैसी सुविधाएं यात्रियों को बेहतर अनुभव देंगी साथ ही Terminus का Metro Line के साथ भी एकी करण होगा ताकि Connectivity का Integration हो और लोगों को आवाजाही में सहजता दिव्यांग जनों की सुगम्यता सुनिश्चित करने के लिए विशेश विवस्था होगी Terminus में यात्रियों के लिए Double Level Concourse Area का भी निर्माण होगा जहां Retail Shop, Restaurant और Waiting Area जैसी सभी आधुनिक सुविधाएं होगी नए भारत के आधुनिक रेलवे की दिशा में ये Redvelopment Project है एक एहम कदम जिससे अमरित काल में एतिहासिक छत्रपती शिवाजी महराज Terminus बनेगा अत्याधुनिक भव्य और World Class